हे गाइज वालकम बैक टू मैं चैनलर सू डिजाइनिंग और आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल सा और डिजाइनर ब्लाउज लेक्या ही हूँ जिसमें काउल स्लीव्स मैंने लगा रखिया अब ये गाउन में बेबी फ्रॉक में टॉक में बहुत सी बार आपने देखा होगा बहुत सिंपल बेमे मैं आपको ये बताने वाली हूँ तो इसके लिए सब्से पहले हमें Slitchen blows बनाना है एन हमें ये मैं ये कपड़ा लेना रहेगा सो आईए इसकी cutting की video इस्चार्ट करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमें back और front cut कर लेना है लंबाई चोड़ाई आपको अपने according लेना है दिन ध्यान रहे यहाँ पर मैंने सो जो shoulder लिये हैं वो मैंने यहाँ पर 75 के लिए हैं आपके जितने भी हो आप ले सकते हैं और यहाँ पर armhole में मैंने front में थोड़ी सी shutting जादा दिये ताकि वो perfect bet है और back side का portion मेरा छोटा है front side का portion मेरा बढ़ा है तो यह back और front दोनों हमारे cut हो चुके हैं इसके हम neck की cutting भी कर लेंगे front neck की जो हमें cutting करनी है उसमें चोड़ाई हमने यहाँ 2.2 ली है और लंबाई यहाँ पर हमने 4 इंच ली है आगे से मैंने normal नेकी cut करा है botnik जो हम cut करते बर चोड़ाई मैंने कम ली है then back side का जो portion है यहाँ पर हमने यहाँ पर गला आपको जितना भी लेना हूँ मैंने यहाँ 8 इंच का neck लिया है और चोड़ाई वही 2.2 ली है तो back और front दोनों को हमने cut कर लिया है यहाँ पर मैंने tux की marking कर लिया अब एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब भी आप tux लेते हो यहाँ पर मैं बीना बैल्ट वाला बना रही हूँ इसलिए यह टक्स की लंबाई थोड़ी सी चादा है अब यह हमने cut कर लिया है अब इसको हम अपने आमोर में मिला देंगे यहाँ पर मैं cutting वाला प्रिंसेस चक्स बना रही हूँ ताकि हमें कपड़ा और भी बहुत साथा बचे यह जितना अब हमारा पूरा portion है पांच इंच का इसका आदा करेंगे तो धाई इंच में हमने mark करना है उसके बाद कुछ इस तरीके से shape दे के अपने princess चक्स को हमें cut कर लेना है आप चाहो तो यह direct वाला भी बना सकते हो बर डारेक्ट वाला बनाना हो तो उसका shape इस तरीके से नहीं लगाना रहता है cutting वाला princess चक्स बनाओगे तभी आपको इस type से shape देना होता है तो इसके हम पूरी की cutting कर लेंगे और इसको man fabric पर भी हम cut करके इस चीज कर लेंगे सो आप यहाँ पर हमने 1,5 inch की marking ली तो side से भी हमें 1,5 inch की around इसे बढ़ाना रेता है 1,5-2 inch ताकि आपको आगे का part छोटा ना पड़े तो इस तरीके से हमने cut कर लिया है आप चाहो तो इस neck को और deep neck में भी बना सकते हो आगे से normal round neck का मैंने बनाया 4 inch का वो आप 5 inch भी ले सकते हो तो इस तरीके सामने man fabric पर इसको cut कर लिया है बट back और front part के neck को नहीं चिपकाया था क्योंकि हम उसको alter करेंगे अपने front man fabric के साथ तो मैंने यहाँ पर गला पटी करेंगी और वो गुम में अंदर चल जाएगी तो आप भी इस चीच का बहुत ध्यान रखेगा तो इस तरीके से अब हम back और front को पूरा ready कर लेंगे और इसको alter कर लेंगे neck को तो यहाँ पर आप देख सकते कि मैंने front part में गले को alter कर लेंगे और यह देख सकते कि गुम में पूरा इस चीच हो चुका है यहाँ पर मुझे तुरपय करने की कोई need नहीं है back part को भी ready कर लेंगे और देखे पटी बिलकुल अंदर चली गई है पटी इसलिए लगाई यह मैंने मैं चाहती तो direct भी कर सकती थी बट पटी लगाने से क्या होता है गला अच्छे से बैठता है आप चाहो तो canvas का भी use कर सकते हो दोनों की shoulder attach कर देंगे आम होल में हम यहाँ पर पटी भी लगा देंगे यहाँ पर आप चाहो तो पलट पटी लगाओ आप चाहो तो गोड पटी लगाओ जो भी चाहो आप लगा सकते हो सो कुछ इस तरीके से हमने इस पूरे portion का ready कर लिया है अब हमें यहाँ पर sleeves बनानी है मैंने यहाँ पर back hook रखा है आप चाहो तो front hook में भी से बना सकते हो सो कुछ इस तरीके से हमने done कर लिया है अब हमें sluze बनाने है तो sluze में center से 3 इंच इधर 3 इंच इधर लेना है देखें आपको जितना deep में लेना हो न ये आप ले सकते हो बढ़ मेरे साब से 3 इंच sufficient इससे ज़्यादा down हमें नहीं लेना है तो ये 3 इंच पर हमने mark कर लिया है उसके बाद एक ruffle हमें यहाँ पर भी mark कर लेना है सो कुछ इस तरीके से 3 इंच की बाद हमें लगबख 4 इंच 5 इंच यहाँ पर नीचे mark करना है इस वाले निशान का कोई मतलब नहीं वैसे आप नीभी लगाएंगे तो चलेगा तो में हमें यहाँ से यहाँ mark करना है इसलिए हमने नीचे वाले की भी marking करिये तो जो 3 से 3 इंच है हमें वो कितनी losing लेनी है ये हमें ध्यान रखना है तो इसके लिए मैं एक बार और आपको बताती हूँ 3 से 3 इंच के हमने marking कर ली यहाँ पर भी हमने marking कर ली लगबग 4 इंच की तो अब हमें यहाँ पर देखना है कि यह कितनी losing लेनी है हमारे arms की देखे अगर आप चाहो तो इस type से भी map सकते हो आप चाहो तो किसी की body measurement से भी इसका map कर सकते हो सबसे पहले स्लीव को हमने double fold करके एक fold और करा है अब नीचे वाला जो portion था वो हमें चाहिए था 18 इंच आपने भी देखा होगा 18 इंच चाहिए था या 16 इंच भी आप ले सकते हो तो जितना भी लो उसका हमें half करना है क्योंकि हमें double में cut कर रहे हैं लंबाई मैंने 17 इंच ली जितनी मेरे पास बच रही थी आप 20 इंच तक भी ले सकते हो और लोंग करना हो तो आप और भी लोंग ले सकते हो अब हमें यहां से चोड़ाई लगानी थी हमारी उपर की चोड़ाई थी छे इंच उसका हमें half कर लेना है देखे मैं भी first time ही बना रही हूँ इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा रख रख के cut कर रही थी और वही वीडियो मैंने शूट करा है बट आपको यहां पर ज़्यादा नहीं लेना है कपड़ा हमें यहां पर हमने तीन इंच लेना है तो तीन से आप यहां पर ज का पार्ट और नीचे का पार्ट और लंबाई सब कट कर लिया है इसको हम यहां से हम अलग कर देंगे और दोनों पार्ट को हम यहां से अलग कर देंगे इसलिए उसको बहुत ही इजी तरीके से मैं बता दियूं गाइस आप इसको गाउन में भी ट्राइक कर सकते हो इस बनाना बहुत इज़ी ही है, सो यहां पर हमने फोल्ड कर लिया है, दोनों पोड़िशन को अपर साइड से, दाउन साइड से और इस तरीके से हम इसमें प्लेट्स लेंगे, और आप देख रहे हैं कि कुछ इस तरीके से 3 inch मेरा चोड़ा है 3,5 से 4 inch तो आप अगर और बड़े बड़े लेंगे तो कम आएगा तो इस तरीके से आपको थोड़ा इतना तो लेना है कि 4 inch तक कि इस स्लीव की छोड़ा ही है इसको इस साइट भी हम ready कर लेंगे और one by one दोनों तरफ से हम sleeves को done कर लेंगे बहुत ही easy तरीके से मैं इसे बनाना बता रही हूँ आप जरूर try किजेगा और मुझे अपना picture जरूर share किजेगा तो आप देख सकते हैं कि हमारी sleeves ready हो चुकी है और हम दूस्ते साइट वाली sleeves को भी इसी तरीके से ready कर लेंगे इसमें आप छोटी sleeves नहीं बना सकते हो क्योंकि cold sleeves जो होती है like उस type का pattern है तो आपको यह sleeveless चैप ही रहेगा तो यह हमने यहाँ पर हमारा sleeveless जो blouse था उसमें आपको attach करना बताऊंगी कि कैसे attach करते तो यह दोनों sleeves को हमने one by one stitch कर लिया और बहुत ही अच्छा bounce में आ रहा है देकि fabric भी अच्छा होगा न तो उसका look बहुत अच्छा आएगा तो आप जब भी बनाओ इसको थोड़े मारी के मारा किंग करी से miss टेस करेंगी माँ से यहां तक जाएंगा मातों इसको हम love कर लेंगे तो कुछ इस तरीख से माचं। यहां से यहां तक Okay says Kry करने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको लूज हो रही है तो आप थोड़ा-थोड़ा सा इस पोशन को और अंदर की साइट शिफ्ट कर सकते हैं इसलिए हमने इसको अपर की साइट से लगाया है ताकि हम इसको अपने अकॉर्डिंग कर सके हूं तो इसको आम और में जखते हैं तो कुछ इस तरीके साहने इस स्लिफ को रेड़ी कर लिया है और 1v1 सारी प्रोसेस कर लेंगे तो इदर भी हम ऐसको अच्छेश कर लेंगे और फिल सफेटिंग लगा देंगे और इस पील से हमने इस ब्लाओव इस बनाने रेडी कर लिया है और भी ऐसे लेटेस्ट डिजाइन के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो कीज़ेगा गाई तो देखिए लुक में लग रही है एकदम प्रिटी सी तो हमने ये दोनों साइड इस स्लिवस को अटेज कर लिया है और ध्यान रहे हैं फिटिं इस ब्लाउस को डिजाइनर बनाना बताया है तो आप जरूर ट्राइ किज़ेगा मुझे अपना पिच्चर जरूर शेयर किज़ेगा और जरूर मुझे बताइएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो किसका देखना चाहते हैं आफ्टर वेरिंग भी ये बहुत ही ज्यादा प्र